हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक ऐसे अधिकार के बारे में बात करने जा रहे हैं जो आप कर रहे हो तो तुरंत बंद कर दोगे। तो वो ये है, वास्तव में शराब पीना कानूनी अधिकार है या नहीं? ये बातें बहुत कम लोग जानते हैं, शायद आपको भी पता नहीं होगा, तो आज जान ही लो। वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बता देते हैं कि चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि ऐसे ही जो आप नहीं जानते वही हम आपको बताने की कोशिश करते हैं। तो चलिए आज का ये टॉपिक शुरू करते हैं। सीधे शब्दों में कहे तो शराब पीना कोई मौलिक अधिकार नहीं है। कोर्ट ने अपने फैसलों में कई बार इसका जिक्र किया है। देखिए, सीधे कह रहे हैं कि शराब पीना मौलिक अधिकार नहीं है और कोर्ट ने भी अपने फैसलों में कई बार इसका जिक्र किया है। तो वो कैसे नहीं है ये हम आगे आगे बता देते हैं, तो जुड़े रहिए हमारे वीडियो के साथ एंड तक। देख तो रहे हैं, लेकिन क्या आप शराब तो पीते नहीं, तो क्या हमारा वीडियो स्किप कर दोगे यही? देख लो, अगर बाद में आप किसी कारण शराब पीने लगे और ये बातें नहीं देखी हो तो आपके साथ बहुत बड़ा कांड हो सकता है। तो वीडियो स्किप मत कीजिए, पूरा देख लीजिए। शराब सेहत के लिए बेहद हानिकारक है, यह तो सभी जानते हैं, फिर भी लोग शराब छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। कोई अच्छा सलाह देता है, लेकिन कई लोग इसे नज़रअंदाज कर देते हैं। अब लोग हर खुशियाँ मनाने के लिए शराब की पार्टियाँ करते हैं। प्रतिबंध को तो सीधा गलत माना जाता है और इन लोगों की राय है कि सरकार को शराब पर प्रतिबंध नहीं लगाना चाहिए। ये लोग कहते हैं कि हमें कुछ भी खाने पीने का हक है, लेकिन क्या सच में शराब पीना एक इंसान का मौलिक अधिकार है? सीधे शब्दों में कहें तो शराब पीना कोई मौलिक अधिकार नहीं है। कोर्ट ने अपने फैसलों में कई बार इसका जिक्र किया है। शराब पीना मौलिक अधिकारों की श्रेणी में नहीं आता है और राज्य अपने विवेक से शराब की बिक्री को नियंत्रित कर सकते हैं और यह अदालत ने कई फैसलों में कहा है। 1960 में गुजरात ने बॉम्बे प्रिवेंशन एक्ट 1949 को बरकरार रखा। उस अधिनियम के प्रावधानों के तहत शराब की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। इसी अधिनियम के अनुच्छेद 12 और 13 में राज्यों को शराब की बिक्री को नियंत्रित करने का अधिकार देते हैं। किंतु औद्योगिक कार्यों के लिए शराब बेचने का एक अलग भाग है और ऐसी हालत में जिन राज्यों में ऐसी शर्तें लागू होती है वहाँ औद्योगिक उपयोग के लिए शराब की खरीदी की जा सकती है। वहाँ औद्योगिक उपयोग के लिए शराब की खरीदी की जा सकती है, लेकिन शराब पीना मना है।
लेकिन शराब पीना मना है। अनुच्छेद 19 sub clause one sub clause G में कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति अपने खर्च पर किसी भी सामान का व्यापार कर सकते हैं, लेकिन कुछ बातों को इसे दूर रखा गया है। और अनुच्छेद 47 के प्रावधानों के तहत राज्यों में शराब पर प्रतिबंध लगाने का फैसला कर सकते हैं। जैसे कि केरल में अलग नीति है। जब राज्यों के अधिकारों की बात आती है तो प्रत्येक राज्य अपनी नीति बना सकते हैं। केरल में टू थ्री स्टार होटल में शराब बेचना मना है, लेकिन फोर फाइव होटल में शराब बेची जा सकती है, क्योंकि सरकार का कहना है कि पर्यावरण और सुरक्षा अलग बात है। जब नीति को सर्वोच्च न्यायालय में चुनौती दी गई तो अदालत ने केरल सरकार की नीति को बरकरार रखा। उधर बिहार में भी शराब पर प्रतिबंध लगाने का फैसला लिया गया। इस फैसले की भी चुनौती दी गई थी। सुनवाई के दौरान उन्होंने स्पष्ट किया कि यह राज्यों का विशेष अधिकार है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किन राज्यों से बिलोंग करते हैं। हम तो यही कहना चाहते हैं कि एक शराब शरीर को हानिकारक चीज़ है और यह आपका मौलिक अधिकार भी नहीं दिया गया कि आप शराब पी सकते हो। तो आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और कुछ समझ नहीं आया तो भी कमेंट कीजिए, हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।